दोस्तों मेरा नाम है प्रियांक और आप देखने वींग साइंटिस्ट चैनल में आपका स्वाइगत हैं अक्सर मैंने अपने वीडियो में बार बार बताया है कि बेसिकली किस तरीके से आप कुछ भी अचीव गरें या कुछ भी बड़ा कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं अब एक तरह से रूट पर बताया पर यह मैंने कभी नहीं बताया कि बेसिकली एक बार जब आप कुछ एक अच्छा लेवल अचीव कर लें तो फिर आपका एटिटूट किस तरह का होना चीए तो क्या कहता है मेरा उपीनियन इस बारे में जानते हैं इस वीड पहुंचा तो मतलब सोसाइटी के दो फिरेंट्स के दो फैंबली के दो मतलब उन्होंने ऐसे स्पेशल वील करा दिया कि अब तो मैं पता नहीं क्या वन गया हूं और अपने से कोई क्रेडिसम लिया नहीं जा रहा हूं बिल्कुल मतलब होता है ना कि I am someone attitude आ गया और फिर मतलब life के phases में मैं आगे बड़ा पीज में मैं एंटरी कुछ फेलियर में तो वहां से जह है मतलब मेरे को धिर दिरे growing mindset आया और वहां से मैंने बहुत सारी चीजें सीखी समझी तो यह कोई बोलता है कि हैना आपको मतलब success भी मिल जाए तो humble रहना चाहिए humble रहना चाहिए ल example को छोड़ दीजिए आप किसी विल्योर पर माल लिजा आप बहुत ज्यादा अमीर यह successful बन गया है या पर बहुत ज्यादा नाम हो गया है या आप माल लिजे बहुत ज्यादा सुंदर है और आपको बहुत ज्यादा achievement feel होने लगा है कि मतलब मैं तो पता नहीं क्या बन गी आपके कुछ teachers रहे होंगे को mentor रहे होंगे बहुत सारे लोग रहे होंगे तब कहीं जाके आज आप उस level पर हो जहां पर मतलब आप इतना पहुंच के गुमान कर रहा हो तो मतलब basically अगर देखा जाए technically अगर समझा जाए तो पहुंच एक आदमी गया लेकिन पीशे बहुत का हाथ है तो जब इतने लोग का हाथ है तो मतलब उस success में इतने लोग का हाथ है तो credit इतना है तो फिर यहां पर मैं कैसे आ सकता है तो जैसे यहां पर मैं आए कि I am someone attitude हटता है तो obviously कि it is all because of you people वो जब एक attitude आता है कि एक sense of gratitude कह सकता है आपको समझ में आता है कि basically इन सब के efforts क कि वज़े से आज में यहां पर पहुंचाओ तो there is no reason to become egoistic then और फिर आपको I am someone attitude तो certainly drop होई जाता है और दूसरा जो reason है दूसरा जो mindset आपका develop होता है वो यह कि जो भी success मिली है वो कितनी ज्यादा temporary है मतला मान लिजे बहुत ज्यादा अमीर हो गया तो भी बहुत temporary है क्या मा मालो माज अमीर हो पर भी situation बदले गरीब हो जाओ या कुछ हो जो मतलब खुदा रकासता ऐसा हो लेकिन हो यह आप मालीजे आपको बहुत किसी चीज का प्राइड ले रहे है कि मैं तो बहुत ही जादा सुन्दर हूं या मैं बहुत ही ज्यादा handsome हो ऐसा वैसा वैसा हो सकता है कि आपकी जो बॉडी है वह इतनी अच्छी ना रहे है काम ना कर रही हो बहुत साई चीजें हो सकती है या मालीजें बहुत जादा आपका नाम है सोसाइटी में बहुत आप किसी को कॉल लगा तो काम हो जाता है तो तो नेवर नो कि 5 साल 10 साल बीस साल बाद में क्या situation आपका कोई कूछे भी नहीं तो ये सारी जब आप देख लेतों कि इतनी टैंप्रेरी है तो अगें उस चीज का प्राइड गया लेना तो ये मतलब मेरी तरफ से दो अंडरस्टेंडिंग जो मुझे मिली कि भाई एक पूरा क्लेक्टिव एफट से मुझे महा तक पहुंचान मर्ने पढ़ते हैं हमबल होने के लिए और जब आप इस तरह से होतो होते हो नहीं पीस्फुल होतो होता है कि जिंदगी पूता है यह जिन्दगी बता सकते हैं जो कि उससे जी रहा या जी चुका है तो वहंबल और वैसे भी आप उनहीं लोग की हम रिस्पेक्ट करते हैं कि बहुत सारे हमारे आपके प्रेसिडेंट आके गए इंडिया में लेकिन आई थिंक एवरीबड़ी वुट रवेंबर डॉक्टर एपी जब तुलकला बहुत सारे क्रिकेटर्स आके गए हैं लेकिन आई थेंग सचिन तंदुलकर को हर कोई जानते होंगे और इसी तरह से बह बहुत सब्सक्राइब तो उनकी तरह से क्या किता है शोभा में चार चांद लग गया तो बहुत सब्सक्राइब कर रहा है तो आप उसे लेते जाएंगे तो डिफरेंस बिइंग हमल एंड बिएंग अंडर कॉन्फिदेंट तो अगर आपको सिच्वेशन डिमांट गर रही वाल कि तेक अंज की थे एक्षिंगन एंड तो सुंधन विज रही रएंप मैं मुलेशन मां इस थे तो यॉड़ में चानि भीजे ऐ। तो आप से मुलाक्षात होगी जाए विग्ज्या तो